तो स्वागत करते हैं आप सभी का फिर से तिरुपती में तिरुपती सहर में हैं बस पे हैं और जा रहे हैं मंदिर कोगली तो सी हैं । अब आज देखे हमारे बगल में टीटू है और हम लोग अभी बस में बैठ चुके हैं और उधर श्याराम जी है दर मिंदर गया है तो अभी यह हम राक शम रोड तिरुपति है नियार इंटीर सरकिल तो यह तिरुपति में एंटीर सरकिल जो कि आप देख सकते हैं यहां पर एंटीर का स्टैचू भी लगाया हुआ है और यह बस है जो मतला बले जाड़ी है आप जानते ही हैं तिरुपति में आंद्र पर्देश में एंटीर बहुत ही फ्यमस है कि इनका 28 अधाय तो स्वागत करते हैं आप सभी का फिर से तिरुपति में तिरुपति सहर में हैं बस पे हैं और जा रहे हैं मंदिर तो बस यह ही है तो गाइज यह बस है और तिरपन तिरसट यह बस था और यहां पर चेकिंग पॉइंट है देखेंगा तो यहां पर लगे चेक्ट होता है और सहर से ज्यादा दोड़ा लगवग सहर से चार पांच किलोमेटर आया होंगे और सभी आदमी का है चेक पॉइंट है तो हमारा यह तिरुपन तिरसट तो यहां पर देखी लोगों का भी इस तरह का है यहां पर बिदाउट चेकिंग मतलब कोई भी नहीं जा सकते है तो यह था आपका चेकिंग पॉइंट बहुत ही अच्छा तरीका था इस तरह से चेक किया जा रहा हर बस वाले को हर गाड़ी वाले को और बहुत ही बड़ा मतलब लेवल एक दो तीन चार पांच है यही हमारा बस है इस पर फिर से हम लोग चड़ेंगे आफटर चेकिंग तो चलिए आप जो फिर मिलते हैं मंदिर के पास गाइज यह तो गाइज यह तिरुपती में देख लेजे आपको मतलब पहाड़ों के बीच वादियां ही वादियां नजार आ रहा है और बहुत ही जवड़ा से जो कहिएगा तो इस तरह के सीन आपको कहीं मिलने वाला है जाइज और यह अंद्र पर्देश के प्राइब जैसे जिए अगर आप बस से उतर पर फिर इधर से आते हैं वह सही उटन लेके तो यहां पर आपको कर्ऐ-इंट्री गेट कि मिल जाता है यह दुनों इंट्रीगेट है और इंट्रीगेट यह लोग नीटर कर्छा और कि अधर बाला जी मन्दिर जो पीछे चल रहा है यह साइड मनुदा जाने का रास्ताija तो चल रहा है इस तरह से कि मंदिर से पहले आपको याँ पर मार्केट देखने को मिल जाता जो कि खिलोना बगर जो भी माला है और इस तरह का आप बेंगल्स हैं चुड़े हैं यहाँ पर तृपती जी जो भगवान है उनका फोटो मिल रहा है तो इस तरह का बिख सकते हैं मार्केट है और यहां से चरहें कि यहां पर एक्चुली है क्या कि जो मतलब लगेज आपका यहां पर रखने का विवस्ता है लगेज चपल है शेलफून पुछ हेलाओ नहीं है अगर आप ले जाते हैं तो अपर अपर अपने का यह साचे ब्यवस्ता है जो कि इधर हमारा मंड़ी इधर चल रहे हैं और करते हैं जिसके वज़ा से जिसका सिकार हमारे धर्मेंदर भी होगा अपने मन से वह डोनेट कर रहे हैं तो इस खोश बंच ब्राइब नहीं है इस नमर है आप अ आप पैसा नहीं है वाह नहीं तो पैसा नहीं है प्रेथा के नुशार जैसा कि आप जानते हैं कि यहां पर बाल का कटंग होता है और यह आपका टोकन मिलता है तुरुपत्री महादिवशन का रिशिप्ट का तो गाइज आप कैसा लुक लग रहा है आपका चंदन जो हमारे माथे पर देख रहे हैं यह तिरुपति मंदिर का है और जो तिरुपति भगवान है उनका ही यह चंदन लगा हुए सब्सक्राइब तो गाइज हम आपको बताना चाहते हैं कि यहां राथ चलता है जो कि देखिए कि कैमरा की नजर से आप देख सकते हैं यह यहां पर रहत है जो आपको तिरुपति मंदिर की तरफ ले जाता है और यह यह कुछ डिजाइन है तो जो हमारे पीछे लाइन देखना है यह कम से कम भी अगर होगा तो एक से तेड़ किलोमेटर तक लंबा लाइन और यह लंबा लाइन इस वज़ा से है क्योंकि अभी जो मंदिर है तिरुपति बंद हो जाता है दो घंटे के लिए तो दो घंटे के पूलेगा तो यह लोगों का आना है और यह सेट से मतलब जा रहे हैं लोग तो इतना दूर मतलब लाइन रोव देख लीजे भीड क्या है लोग खड़े खड़े होकर मतलब खग गया है इसलिए बापस जा रहे है कुछ लोग कुछ औरते हैं जो मतलब अलाइन में लगे लगे बापस जा रहे हैं क्योंकि साइद अब इनका मतलब फैट थक गया हो अच्छ आप क्या करें जा रही है अंकल इसलिए आप जा रहे हो वो बोल रहे है कि दस बज़े तक आपको जसन नहीं होगा दस बज़े रात तक हैं हमारी ट्रेन है तो फिर वा आपको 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 आपक तो गाइज इतना भाग दोड़ जो देख रहा है रोम नंबर कुछ दिर पहले एट में हम लोग को बैठाया गया जैसे लाइन से मतला वंदर आया तो फिर उसके बाद देखिए भाग दोड़ हुए इतना भीड और यह सिर्फ भीड है आपका तिर्यूपति दर्शन के लिए जो यहां पर इतना आप देख सकते हुए लगवाग सुबह के करीब बारा बज़े से लाइन में लगे लगे और अभी साम के पांच बज रहा है सोच लिजे कि कितना लंबा लाइन हो सकता है ओके तो बहुत ही टफ रहा है तो जितना भी फेस देख रहा है आपको पताना चाहा रहा है कि अभी करीब करीब मतलब आदा गंटा फिर हम लोगों को बेट करना पड़ा और बेट करते हुए फिर से लाइन में बढ़ रहा है और कब मतलब तिरूपति का दर्शन होगा यह अभ अभी कितना दूर है कितना यह लगवक मतलब करेवे चार घंटे से लाइन में है तो यह चीज़ है यह शीन है आपको बता रहे थे कि जब हम तिरूपति मंदिर मतलब आने वाले थे अंदर से आपको सीन भी दिखा रहे थे तो मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ क्योंकि जब सिक्रेटी वाले ने कैमरा मतलब देखा तो वहां पर मेरा कैमरा जब कर लिया तो अंदर के सीन हम आपको दिखा नहीं सके तो एक और कम से कम हम आपको जिस मंदिर के हम बात कर रहे थे तो यही आपका तिरी पतों मंदिर है और यह आपको अंदर परदेश के चितुर जिले में इस्तित है और यह आपका कि तो गाइज यह आपको बताना चाहा रहेते कि यह तीरु माला के पहाड़ीयों पर जमीन से बत्ती सो फीट उपर यह तो गाइज जैसा कि बता रहेते हैं मेरा बार बार गोप्रो आफ हो जा रहा है और बैटरी चार्ज नहीं है तो हम आपको बता रहेते कि यह पीछे जो मंदिर आप देख रहे हैं वीडियो क्वालीटी बहुत ही खराब आएगा बड़ कोई बात नहीं बहुत नहीं बहुत इसकी मतलब जनकारी तो सुल्फ क्या कि मतलब यह जो हमारे पीछे जो तिरुपति मंदिर देख रहे हैं आप यह मतलब शावत इंडिया का मतलब बहुत ही परशीद मंदिर है और यह आपका मतलब तिरुमाला की पहाडियों पे लगभग जमीन से बती सो फीट उपर यानि पूरा का मतलब मंदिर और जितना भी मतलब यह जो देख रहे हैं मंदिर है इसका मतलब ट्रस्ट है और भी बहुत सरा चीज है तो यह एक भारत का सबसे बड़ा मतलब तीर थस्तल में से एक है और यह तीरुपति चितुर जिले में है आंदर परदेश के चितुर जिले में इस्तित है तो गाइस यह है आप तो आप बाहर से मंदिर इस तरह था और आज हम यहां दर्शन के लिए आया थे कल 24 तारी को एक बज़े से लेकर सुबा जाकर दो बज़े तक मतलो दर्शन हो पाया इतना भीड इतना मतला मैनेजमेंट जो कि बहुत ही अच्छी बात है और ए तो अभी नाइट का सीन है तो इसलिए अभी आपको यहां पे दिख रहा होगा फिल्ड में बहुत सारे लोग सोय हुए क्योंकि जो दर्शन करने के लिए जो तीर्थी आत्री आते हैं वो उनको रात में मतलब कहीं जाने का बेवस्ता तो है नहीं तो यहीं पे मतलब रह ज अधाबदी का बना हुआ है और भारत का मतलब एक अमीर मतलब मंदिर भी इसको कह सकते हैं दूसरी बात है कि यह अगर पूछिए कि तिरुपति मतलब किस भगवान के लिए मतलब मंदिर फेमस है तो यहां पे विश्णु भगवान के लिए है लोग इधर इनको मतलब यह सुझने करते हैं यहां यहां आपक कुछ आपको यहां के जो मतलब पर ठाइब का ब्युक्त आ चाहिए यहां पर जो मारिक Eli लखा हुआ रहाता है वे इस तरह आपको दिखा देता है है और यहां पर पर शाध हमलोग दरशन करने का बात परशाध क collection था तो नैवेधाम का लड़ू मतलब सुने थे पटना महावीर मंदिर का तो वहां पे अक्सर मतलब यह चीज़ लिखा वा रहा था था कि तीरुपती के कलाकारों द्वारा बनाया गया मतलब परसीद मतलब लड़ू तो आज तीरुपती का लड़ू भी खा चुके हैं और आपको द कैमरा जब मतलब सीज हो गया तो फिर फाइनली अब मिला है जब दर्शन हो गया है और जब मिला तो फिर बैटरी पता ने कोई सेक्रेटी वाले इसको कोशी पूरार कर रहे थे क्या बैटरी खतम कर शुकर चार्ज करने का टाइम नहीं है क्योंकि अब निकलना घर भी तो यह उपर में और भी मंदिर है जहां पर दिया हुआ जलते रहता है यह आगे से सीन है आपका इस तरह का